कि अधिए परिवार में खुश रहेगी इसलिए यहां शादी करवाई थी अब यहां गर उसकी मौत लिखिये किसे पता था ता अब हमेश्य हम उससे कहती थी एक अच्छी पत्टी होने से ज्ञाध एक एक बच्चे की मान बनना जरूरी है क्या सब जैसा कहते हैं मैं बच्चे कूलता करने मेरी बेनी इसके जुज में सर मैं कैसे जूँग इसके मेरा इम विपोस के हिसाब से शरीर पर कोई खरोश नहीं है सर बस गरदन पर रसी के घिसने के निशान है सर इंटरनल थ्रोट दबने की वज़ा से उसका दम खुटा है सर आपको जो शक्त था वैसा किसी के भी आने का कुई सुराग नहीं मिला है सर मां या भाई के स्टेट्मेट के हिसाब से पैसे या जिवर किसी भी चीज की चोरी नहीं हुई है सर अभी के हिसाब से मोद और डाद さइड़ है सर लेकिन क्या काराण है क्यों है ये बात आपके भाई से इंक्वारी करने पार ही पता चली की ऐसा हमने क्या मांग लिया था एक बच्चा ही तो मांगा था जब भगवान खुद देने को राजी हो गया तो तुम मुझ मोड के क्यों चली गई है भगवान अजैसे आपने कुछ मांगा ही नहीं था आपनो जो पैसे मांगे थे वो देने के लिए तो तयार थे हम उससे पहले मेरी बेटी को ही मार डाला ह। और दोस्पी रपोर्ट आने के बाद इंफॉर करना ह। शूर सर। कैसे पैसे खिसने मांगे थे ऐसे कुछ म्मत बोलिये आपके मांग बेना उसने पचास लाक मांगे क्या ह। इसके पापा ने कहा थे हम देयंगे कि अगे कि हम उत कुछ तो दिन रुखा नहीं गया आप लोगों से रुख गय होते हैं तो आज मेरी बेटी जिन्दा होती देखना बेटा हम बर इर्जाम लगा रहे हैं हम ने ऐसी क्या गर्ती करी तो ने ऐसा क्यों किया मेरे बेटी है मेरे बच्ची विजय तुम भले अपने भावी को बेकसूर समझो लेकिन मुझे कुछ गलत लग रहा है जो भी है क्लियर बोलो उस दिन तुम्हारे घर पर फैमिली ग्रूप सेल्फी लेकर मैंने फेस्बूक पर अप्लोड किया था उसके बार मेरी फ्रेंड रिखा ने कैसुरी मुझे फोन किया था बातों में मैंने उसे बताय कि भावी प्रेगनेंट है तो उसने भाविया के बारे में एक बात बताई कैसी बात वो एक डॉक्टर है छे महिने पहले वो ज़स फर्टिलिटी हॉस्पिटल में काम करें थी वहां तुम्हारे भाविया गए थे टेस्ट में पता चला कि उनमें बच्चा पैदा करने की क्षमता 10 परसेंटेज भी नहीं है किसी भी ट्रीटमेंट से वो ठीक नहीं हो सकता था उसने कहा कि तुम्हारी भावी का प्रेगनेंट होना बहुत ही सप्राइसिंग है उसकी बात छोड़ो तुम क्या कहना चाहती हो इसमें कहने जैसा क् बच्चा प्राइसिंग भी नहीं हो सकता तुम्हारी भावी का प्रानी कम्पनी में कोई कोई कॉई कॉई नहीं हो या फिर एक्स्ट्रामारिटल अफेर कि अच्छती बात प्राइसिंग हो या दुम्हारी कर्वावी कॉबारो प्राइसिंग हो अगरा प्राइसिंग हो आता है कि पापों को डो रही हूं उन्हीं पापों को डो रही हूं उन्हीं पापों का दंड मेरा अलगतार पीछा कर रहा है उसकी कीमत भी मैं दे चुकी हूँ अब मैं अन्जाने में हुए उन पापों का भार डो नहीं पा रही हूँ आपको ही कुछ सल्यूशन देना होगा फादर प्लीज पाप और पापी हम जैसे साधारन इंसान उसका फैसला कभी नहीं कर सकते इश्वरेशु ही उसका फैसला करत कि तुम जिसे गलत कह रही हो हिम्मत करके यहां बोल दो आटेंट लॉट फादर अब थोड़ा रिलीफ लग रहा है जीजस ने मुझे जुक कन्फेश्ण दिया है इसलिए जीचस और आपके हाथ को छुकर प्रेह कर सकती हूँ फादर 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 फसलिए थादर युट माजी इहाए नॉ माजी माजी इहाएन नॉ यहाँ अभी का म का नॉ यहाँ जल दियु पापा, आज हमारी वेडिंग डे है, धनु भी कह रही थी, मैं ही भूल गया था, हैपी एनिवर्सरी, दोनों साथ में खाल गये, थांक्यू पापा, कितने साल हो गये, पाँच या छे, आपको कुछ याद भी रहता है, छटा साल है, हमेशा है खुश रहो बेटा, थोड़ा खुश हो कर बोल दो, इनका इतना खुश होना काफी है क्या, दूसरों को भी खुश रखना होगा, आशिर्वाद देकर भी क्या हो जाएगा, बेटा तुम अपनी मा को तो जानते ही हो ना, अच्छा छोड़ो, चलो नास्ता करते हैं, नमस्कार, मैं आशिर्वाद दे रही हूँ, यहां के कबालिश्वर मंदिर से काशी तक होकर आ गई हूँ, अगले साल तक दो से तीन होकर आशिर्वाद लेने का सोचना, लो आ गया तीसरा इंसान भी, अब क्या कहते हो, हमेशा मजाग ही सूचता है तुझे, है, बाइद वे, many more happy returns of the day, थाइंक्यू, congrats. जो से आज सुबह रहस समय या वस्था में मृत पाए गए, चाहे जिसे भी पकड़ लो आखिर में छोड़ना ही पड़ेगा, गर पेटे रहकर, पेपर पढ़कर, टीवी देकर, लोयर नॉर्डर के बारे में बात करने अच्छा तो लगता पापा, हमें भी आरोपी को गोली मारने की इच्छा होती है, लेकिन उस पर हजार जवाब देने पड़ते हैं, तो फिर ऐसा केस लो, जिसमें तुमसे कोई सवाल ना पूछे, इसके लिए तुम्हारा सपोर्ट चाहिए, भाबी, अब आप ही बताओ, ये केस मैं लू या नहीं, ओ, पापा के लॉयर पोस्ट और भाबी के कमिशनर पोस्ट, अच्छा है, ये देखो, पहले तुम्हारी भाबी को मा की पोस्ट मिलने दो, उतना काफी है, पोता ये पोती की शकल देने का सोचो तो हो ही नहीं रहा ह बस बोलो तो कुस्सा तुरंट आता है, क्या मा आप भी, फिर शुरू हो गई न, आप से बिना बोले रहा नहीं जाता क्या, अरे, जो है वही तो बोला मैंने, खाली मैं ही तो नहीं कह रही हूँ, कल पड़ोस की कमला ने आकर लड़की की गोद बराई है कहा, मैंने बोला आजाएंगे हम, सिर्फ आप ही आना बोलकर गई है, अब बताओ मैं क्या करूँ, उनके बोलने से कुछ नहीं होता, लेकिन आप भी ऐसा ही बोलोगी, पहले उनको बेटी की नजर से देखो, उसके बाद कमिया नहीं दिखेगी, ये, बहुत हो गया नाश्ता, जाकर करो करो आज सुभा इंपोर्टेंट वी आईप यहां आकर परसुनली एक कंप्लेंट वेकर गए हैं स्काई टीवी के सीओ, मिस्टर गागन ना सर, उनकी वाइफ दो दिन से गायब है, जिसकी ये कंप्लेंट दे कर गए हैं एनी टाइप अबजेक्शन या कोई सस्पेक्ट बताया, उन्हें ठीक तरह से तो बताना नहीं आया, बट वन मोर थिंग, ये बात बाहर पता चली तो बाकी टीवी चैनल्स द्वारा कहीं बहुत बड़ा इशू ना हो जाए उस बास से डर रहे हैं इस बात को कॉन्फिडेंशली डील करने के लिए आपको बुलाया है, फर्दर डेटेल्स के लिए मिस्टर गगन को आप इंटरोगेट कर सकते हैं, उनका नमबर है उसमें ओके सर, चल जाओ आपके घर में ड्राइवर्स, मेड्स इन में से किसी ने भी आखरी बार आपकी वाइब को कब देखा कुछ बताया वेंस जे इवनिंग को ही ड्राइवर जब काम खत्म करके घर जा रहा था, सुबह कितने बज़े आना ये बात मेरी वाइब से उसने पूछा था हमेशा की तरह अपने टाइम पर आ जाओंगा उसने जवाब दिया, उसके बाद उसे किसी ने नहीं देखा उस दिन आप कहा थे? हैदराबाद में एक तेलगू चैनल की मीटिंग पे गया था आखरी बार अपनी वाइफ को कब कॉल किया था? अगले दिन मॉर्निंग में किया था उसका फोन सुच आफ बता रहा था मोस्ति उसका फोन सुच आफ ही रहता है इसलिए कैजली छोड़ दिया मैंने तो आपको डाउट कब हुआ? उस दिन रात मुझे डाउट नहीं हुआ बहुत बड़ा इशू नहीं है यह सोच कर मैंने रेट किया उसके बाद ही मैंने परस्नली कमिशनर के पास जाकर कम्प्लेंट करी थैंक्यू सर्व शादी को कितने साल हो गए? चार साल अब तक ना करने का प्लान किया था अब वी आ इन प्लान आपकी वाइफ की होबीज क्या है परस्नल अक्टिविटीज ऐसा कुछ है वो बहुत बड़ी क्रिकेट फैनिटीक है इंडिया ही जीते इसलिए वो चर्च जाकर स्पेशल प्रेयर भी करती है उतनी पागल है वो अच्छा आपकी वाइब को भगवान पर इतना भरोसा है हाँ, हर संडे मिस किये बिना चर्च जाती है कई बार तो लाइफ के जरूरी डिसीजन भी चर्च के फादर से पूछ कर ही लेती है कौन सा चर्च? वेली वकम सेंट थॉमस चर्च उस चर्च के फादर जोजफ की मौत हो गई आप जानते हैं? हाँ, हमारे निउस डिवीजन की तरफ से आइजस गॉट तो नो इट, या थैंक्स पर जोपरिशन विल गट बाक तो यू शॉर्टली थैंक्यू इतने भरोसे से तुम कैसे कह सकते हो विजयर जैसेका को भी पिछले बुद्वार को सभी घर वालों ने देखा है सें थॉमस चर्च के फादर जोजफ का मर्डर गुरुवार को हुआ है और साथ में फादर जोजफ कंफेशन बॉक्स में थे इसलिए उस दिन सुभा किसी को कंफेशन दे रहे थे फिर वो क्यों ना जैसे काई हो यह मेरा आजम्शन है गुड मॉर्णिंग सर गुड मॉर्णिंग बैठिए विजयर यस सर फादर का केस यही डील कर रहे हैं विजयर जिस केस को हैंडल कर रहे हैं उसमें उस रड़की का लापता होना इनके अनुसार फादर के मरते वक्त वो कंफेशन करने आई होगी इस कतल में उसका भी कोई तालुक हो सकता है हो सकता है सर ऐसे शक करेंगे तो फादर की मौत के वक्त बेल बजाने वाले से लेकर चोकिदार तक पर शक करना पड़ेगा इस केस के बारे में आपका क्या ओपीनियन है मुझे तो फादर का मरना एक सूसाइड है यह एक डाउट है सर आप कैसे कह सकते हैं उनकी परसनल लाइफ में चाहे जितनी भी परेशानिया हो वो एक सच्चे क्रिश्चन थे इशू के लिए इमानदार रहने वाले अपने खून से पवित्र चोच को खराब नहीं करना चाहेंगे अगर उन्हें सूसाइड करना ही होता तो वो अपने घर पर करते क्यों नहीं किया लगता है फादर से ज़्यादा बाइबल आपने पढ़िये इसके लिए बाइबल पढ़ना ज़रूरी नहीं है क्रिश्चन धर्म को अच्छी तरह जान लो काफी है फॉलो अप के लिए फादर केस को जो असिस्ट कर रहे हैं ठाने के सब इंस्पेक्टर जग पती हैं वो आपकी हेल्प करेंगे बस थोड़ा सा जादा बोलते हैं संभाल लेना I'll handle it sir. Thank you. फादर की हाइट और वेट आपके साथ मैच हो रहा है वो केस पोजिशन में बैठे हुए थे और वो कैसे गिर गए उस बात का अंदासा लगाना था बहर आ जाए उसके लिए ऐसे बिठाये जाता है क्या sir जैसे नई देवा चेक करने के लिए चुवे पर टेस्ट किया जाता है अब आप समझ गये ने sir वादर कैसे बैठे थे कैसे गिरे थे कब मेरे थे अब कहा गया होंगे यह सब बस एक ही अंतर रहे sir वादर जिन्दा नहीं है और मैं जिन्दा हूं बस कमिशनर साब ने जो कहा वो सही था कमिशनर साब ने मेरे बारे में क्या कहा सब बताया हां बीसी भानुमती की बात तो पता नहीं चल गई उस दिन तो अकेला ही गया था प्रोमोशन वाली कोई बात की होगी क्या उसका तो कोई चांस ही नहीं है कर दो कि यहीं सर्जो चर्च में बेल बजाते हैं इनका नाम है अन्थोनी नमस्ते सर आठ सालों से यहीं काम कर रहे हैं फादर के रिकमेंडेशन पर यहां रखे गए थे वैसे फादर लगभग चोच कितने बज़े आते थे रोज तो साथ बज़े आ जाते थे सर संडे को पांच बज़े आते थे कोई स्पेशल प्रे करनी हो तो आने से पहले वो फोन किया करते थे तो उस दिन कोई आया था उस दिन मेरे बच्चे की तबीयत खरब थी इसलिए मैं चला गया था सर लेकिन जाते वक्त गेट बंद मत करना खुला ही रहने दो कहा था गेट खुला रखने की बाद इससे पहले आये पुलिस वालों से य दिनल आपके लड़की नहीं सर और वो कहां मिलेगी कि अधिनल तुम से मिलने पुलिस डेपार्टमेंट से दो लोग आये हुए है बाहर बेट कर रहे हैं कि अन्हें बोलो मैं आ रही हूं अधिन गदे के बच्चे भी बच्पन में प्यारे दिखते हैं सर प्यार करने को दिल करता है पांच-छे साल बाद वही माबाप में जगडा करवा कर अलग-अलग दिशा में भेज देते हैं तोड़ा ज्यादा हो गया क्या वह देखें सर आ रही है यही है मीनल शांत दिखती है लेकिन मुह खुले तो सुनामी आता है सर मुझे क्यों बुलाया है आप ही मीनल हो जी हां मैं ही हूँ क्या बात है मैं असिस्टन्ट कमिशनर विजय आदव अपना आईडी कार दिखाईए अभी अभी तो एलेक्शन खतम हुआ इतनी जल्दी नोमिनेशन करवाएगे तर वोटर आईडी मांग रहे हैं देदीजे आ क्यों आईडी कार होगा तो ही बात करोगी क्यों नहीं मांग सकती क्या यह तो एसे बात कर रहे है जैसे ट्रेन में टीटी करता है ठीक है बताईए क्या बात है फादर के केस में उनकी बड़ी को आपने पहली बार देखा था उस बारे में आपसे कुछ बात करनी है उस बार जारा मैं कितनी बार बताओं दो दिन पहले ही तो आय थे ना यहां कौन मैं आपके डिपार्टमेंट वाले ये भी तो आय थे साथ में दो घंटे तक मेरे घर पर इंट्रोकेशन किया था सारे परोसियों का जवाब देना पड़ा था मुझे मेरे वक प्लेस पर आकर भी मुझ आप मुझे धंका रहे हैं धंका नहीं रहा आपकी बात का जवाब दे रहा हूं सुनिए आपके डिपार्टमेंट से चाहे जितने भी लोग आए जितनी भी बार आए एक ही बात पूछेंगे ना कि तुम चर्च क्यों गई थी सुबाही चर्च क्यों गई थी फादर की डे यह मेरी समझ में नहीं आ रहा है अगली बार जब मैं आउंगा तो पूरी सच्चाइब बताने की कोशिश करना हूं अगली बार भी आने वाले हैं इन्वेस्टिकेस्टन में भी इंटेर्वल साथ यही मीनल का घर है जाओ देखकर आओ फिर वो बुठा दिमाग खाएगा अभी तो काया क्यों नहीं लो आ गया मेनल घर पर है क्या वो तो सुभा ही नौकरी पर चली गई है अच्छा आप तो पहले भी पूछताच करके गए थे ना फिर किसलिए वो क्या है कि नए ओफिसर आये हैं री इंक्वैरी करनी है अगर आये तो बोलना मिल ले ठीक है ठीक है इस बुड़े की बाद साहब जे कानों में पहुंचते हो गई होगी फिर भी मुझे बताना पड़ेगा चलो बता देता हूं सर सुभे नौकरी पर जल्दी चली गई क्या फिर से वहां चलना है सर जरूरत नहीं है वो खुद थाने आ जाएगी मिस सिंग केस को लाइट ली मत लेना सर कल मुझे प्रोग्रेस चाहिए ठीक है सर केस के सिलसिले में आपसे मिलना चाहती है सर बैठीए प्लीज उस दिन कहा था कि मेरे वर्क प्लेस पर मत आना आज आज आपने घर ही बेच दिया पुलिस स्टेशन में तो किसी लड़की का आना ओके है ना ओके है तो बताईए जब जहां जो क्लारिफिकेशन चाहिए हम भुलाएंगे अब कैसी क्लारिफिकेशन हाँ ये चेंड आपकी है हलो मैं क्रिश्य नहीं हूँ आलेक्स सर ये सर वैष्णोदेवी कब जा रहे हो जाने ही बाला हूं सर चूटी के बारे में आपसे बात करना था ये सब अब फैशन सिंबल्स हो गया है ठीक है तो सुनिये पहली बात तो ये कि ये चेंड मेरी नहीं है और चर्च पर कई ट्रस्ट की तरफ से बहुत सारे फंड जाते हैं जिने हर मैंने महीं कलेक्रने जाती हूं पर जाने से एक दिन पहले मैं फादर को कॉल करके उसे मिने चली जाया करती हूं अंदर जाकर प्लेयर हाल में देखा तो फादर वहां पर नहीं थे फिर कंफेशन हाल में जाकर देखा तो फादर मरे हुए पड़े थे उसके बाद मैं बाहर कैसे निकली मुझे खुद पता स्कूर्टी को चर्च की लेफ्ट में पार्किया था या राइट में पार्किया था राइट में पार्किया था साइट स्टैंड लगाया था या में स्टैंड क्यों जुस्ट आंसर मी साइब स्टैंड लगाया था लोग किया था किया किया था तब तो अपना चेहरा आएने में तुमने देखा ही होगा ऐसा लगता तू नहीं है उस वाक्त आसपास कुछ अजीब सा लग रहा था नहीं एनी कार और बाइक इफ रिमेंबर नहीं तुमने कुछ तो देखा होगा अच्छी तरह सोच कर बताओ विकाज फादर की मौत का टाइम और आपका उस वक्त चर्च में होना दोनों सेम टाइम था हाँ याद आया एक कार थी वहाँ पे यह तो हमने बताया ही नहीं था ओके हमने पूछा भी तूनीधा क्या यही वो कार है अहां ऐसी ही थी कार के अंदर कोई था नहीं पक्का मैं कह रही हूँ ना कोई नहीं था ओके कूल उसके बाद उसके बार में चर्च के अंदर चली गई चर्च में तीन दर्वाजे हैं में दर्वाजे से गई थी यह साइड से में दर्वाजे तो बंद था इसलिए उसके ब नहीं, अच्छे से सोचो, नहीं, अब क्या होगा भाई, अब क्या दिखाने वाले हैं, हम, is this yours? स्कूटी से जब निकलने लगी थी, तब कीचेन वहां गिर गई होगी, तो फिर की लगाते वाग, आपने डर से स्कूटी स्टार्ट की होगी, उस वक्तों गाडी वहां थी, नहीं, तब नहीं थी, तब नहीं थी, that's it, जैसे का चोच में आई थी, उसका खून हुआ, और बा हो गया ना, अब मैं जा सकती हूँ, एन्यवे, थैंक्स लॉट मस्मीनल, अब अच्छे इन्वेस्टिकेशन कर लेते हैं, थैंक यू, आप भी अच्छा हैंडल कर लेती हैं, मुझे दुबारा तो नहीं बुलाओगे ना, कुछ बता नहीं सकता, आपने पूरा सच नहीं ब इस दिलास्टिकेशन कर लेती हैं, यह लड़की बहुत अच्छी है, सर, मैंने केस की बात की है, मैंने भी वही कहा, यह लड़की कोई केस नहीं है, बहुत अच्छी लड़की है, आप एक काम करो, बोलिए सर, दो चार दिन की छुट्टी ले लो, लगता है साब गरम हो होने से पहले निकल ले बेटा, सर, इस केस की स्टड़ी घर पे कर लू, आप एक्जिट, आपको कैसे क्या बोलू कुछ समझ नहीं आ रहा है, डॉक्टर, बस बगवान ने थोड़े दिन का गयप लिया था, यही सोचना, डॉक्टर, आप मुझे मेरी वाइफ की केर कैसे करनी है, हमारी माओं को नहीं पता है, क्या है क्या, मैं कोई नया थोड़े ने बताऊंगी, एज डॉक्टर, मैं कुछ नहीं बताऊंगी, क्योंकि समझ नहीं आएगा, इसलिए पहले इस खुशकबरी को घर में बताईए, ओके, मुझसे ज्यादा, घर में मम्मी पापा बहुत खुश होंगे, तो फिर पहले उन अरे आना अंदर, आजा, अरे आना अंदर, आजा, विजे, हाँ विजे, वोल्योस ओफिसर से ही सस्पेंस, घर में कितना हंगामा हो रहा है पता है, इतने सालों बाद आप दोनों को मम्मी पापा बो करने वाला एक बच्चा, और मुझे चाचा, इसमें हमारी खुशी तो ह लगिन आप और भाईया खुश हो, वो हमारी सबसे बड़ी खुशी है, इधर दो, क्या बे, भाभी को बहुत डालोग मारना है, इतने साल जो तुने डालोग मारे उससे तो कम है, अरे बापरे, तुझसे तो बात करना ही ना, ओके, अब ट्रीट कां देनी उसका प्लान करो आप अब कर दो, जो जो हमारे खुशी है, अब जो जो बेंगा यहाँ आजए कि तुम मुझे पता नहीं चलेगा अखे आप चाहते कि तुम मुझे पता नहीं चलेगा अखेर आप चाहते क्या है, केस के सिलसिले में मिलना था, मैं नहीं मिल सकती, ओके तो फिर देख लो, मुझे तुम्हे नहीं देखना, उस दिन की तरह मेरे घर के बाहर खड़े हो गया, लेकिन मैं वहाँ हूँ ही नहीं, अब बताओ कैसे देखू तुम्हें, उस घर के साम अब आप घर पे रहो या बाहर, फोन करके पूछने की जरूरत नहीं है, अब ही फोन क्यों किया है, अब गेस के सिलसिले में, क्यों मैंने वह खून किया है, नहीं, लेकिन खून की प्लानिंग करके दी इसलिए, पुलिस ओफिसर होकर ऐसे फ्लर्ट करते हो, तुम्हें शर चोटे क्लू की जरूरत नहीं है, एक बड़ा क्लू ही मिल जाए, झाल हो, लेकिन खून कि वहीं हमें, अधिन वाब च्काइब तुम्हें है, थे खरून कि अईसे घ्स लाँ था और जोई बेधा झू जब जोगा झूजा रिजया को सबस्क्राइब भोड़ी जैसिका की है ये कंफरम हुआ सर फोरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक अभी तक तो बोडी जैसिका की ही लग रही है पोस्ट मॉर्टम यहीं चल रहा है ना यह सर बोडी बहुत डिकंपोज हो गई है इसलिए मौके पर ही पोस्ट मॉर्टम करने के लिए कमिशनर साब ने ओर्डर दिया है इसलिए अधार इसलिए गारी जोवी चीज़े मिस्किये बिना कलेक कर लो ओके सर उनके हस्बन को इंफॉर्म किया अभी इंफॉर्म किया था सर लेकिन तब तक सारे चैनल्स वाले आगे सर वह स्मॉर्टम कहा चल रहा है अध्यूर्म किसी ने इसकी बॉड़ी को काथा तो नहीं है लेकिन इतने दिनों से पड़े-पड़े बॉड़ी सड गई है सर बॉड़ी को धूप भी ने ले गई है सर खली कुट्टों ने नोचा है सर बस टेन मिनिट्स सारा सच सामने आ जाएगा फिर मैं आपको पूल डिटेस देता हूँ ओके आइड़ी आरांओ जैसिका मिलेगी तो फादर की मौत का पता चलेगा ऐसा सोचा था अब वो खुद ही नहीं है कंफेशन देने वाला फादर भी जिन्दा नहीं है और शमा मांगने वाली जैसिका भी जिन्दा नहीं है तो फिर वो गलती आखिर क्या होगी फादर और जीजस के अलावा ये बात किसी और को भी पता है एक्स्क्यूज मी सर फिजिकल वाउंड कॉज आफ डेथ देखेंगे तो उल्टे हाथ की कलाई पर कटने का निशान है ब्लड पूरी तरह से ट्राई होने की वज़े से मौत कोई है सर एंड वन मोर थिंग सर शी प्लेगनेंट उसके कर दे दो महिने का बच्चा था आप हुआ हुआ है हुआ है है अज़ कि अरे अज़े रोना क्या हो गया ना सार मिनिश्टर साप का फोन है है आने ताजी ऐसी कोई देरी नहीं हुई है है आप अपने टाइम से आराम से आ जाईए आप और भावी जी आकर बेटी को हल्दी लगाएंगे तो ही फंक्शन पूरा होगा ना मंत्री जी काव आ रहे हैं कितना लेट हो गया है बस दस मिनिट में आ जाएंगे तुम अपना काम करती रहो ठीक है जल्दी करो कि अच्छिवाले दिन पी इतना मुँ बना कर क्यों बैठी हो मैं नहीं कर सकती मा क्या नहीं कर सकती गलत है न मा तुने जानबूच के थोड़े ना किया था अब आसू बहाने के बजाए जैरी को थोड़ा हस्ता हुआ रख मा मैं तोड़ा वाश्रूम होके आऊ गया मुँ दोकर जल्दी वापस आना मंत्री जी के आने का टाइम हो गया है जाओ जल्दी जाओ है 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 भाए है हाग था आद अदर थंच हो ना सब आपका अशिरवार अब तो राजनीती में अगले वारिष ने कदम भी रख दिया है, अब तुम्हें किस बात की चिन्ता है? अरे सुरेश? हाँ निता जी पंक्षन खतम हो गया या अभी शुरू होने वाला है? बस अभी शुरू हो जाएगा अच्छा, तो लड़की कहा है? ने, यह पापा विद्या इसा हो? विद्या विद्या करना बाथ्रूम गई हुई है जाना कर लुकूंως U cinco मैं भी आता हूं il Т.G. है कि ए लगे लिए गण जय को बिए विद्धिया ज़या ज़या ज़िया ज़िए छा में ज़या ज़े भिवालि को बिदया ज़ को बिए ज़ी है उय। आप रँख अबबस आपग कर दो मैं जा एक प्यावार वगार है। जावार वगार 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 है वगार है। जावार वगार है। । वह भाई आगई वहू है। बादी पर बैट गई है। गाडी अस्टार्ट करने के कोशिश कर रही है। थाएं आप अच्छ आप आ लोग अचे अच्छ लूँ आ कहां तेकर चला रहा दिखता नहीं है क्या मैं अच्छ पुझे चोट पुझे चोट अच्छ अच्छ एए हर दो हुआ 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 कर दो सकते हैं, कर दो कर दो जो जए कर दो को ऐारादा घंडा भूटली द्वाकेंड अलो ब्लाक्लर्स काव्यो, TN 09 F 8479 इस गारी की पूरी डीटेल मुझे आपी चाहिए! कुछ थाट्स किस लीए? जाड़ी उठाने के लिए? या तुम्हारी चेन बचाने के लिए वो मेरी चेन चीन नहीं आये थे शायद मेरा खून करने आये थे हाँ हो सकता है उस दिन चर्च पे फादर का मुर्डर करने वालों ने अगर तुम्हें सच में देखा होगा तो वो तुम्हें मारने जरूर आएंगे विल्यू प्लीज स्टॉप दिस हां यही समझ लो कि मैंने देखा था पर क्या कर लोगे तुम्हां जब से तुम्हें ये इंक्वाइरी इंक्वाइरी नाम से टॉचर करना शुडू किया है तभी से ये सब हो रहा है मेरे साथ प्लीज ट्राइटू अंडरस्टाइड मुझे करना बंद करो प्लीज जब तक तुम पूरा सच नहीं बताओगी तब तक मैं तुम्हें फोन करता रहूंगा तो सिर्फ अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं और मेरे उपर भी कोई रिस्पॉंसिबिलिटी है अपने माबाप की देखमाल करनी है मुझे उनके लिए मुझे ज जाए मुझे के जगान बुल रहां सुरा का अपने चया किया तो उस नमबर पर कोई गाड़ी रजिस्टर नहीं है ओके थैंक यू के इस लिए उस दिन उस चर्च में मार का कचर में फिख दिया होता है तो यह परिशानी नहीं होती उस दिन आपको उसने देखा था क्या कुछ मत बोल बिना देखे आप पर उस्टेशन तक जाएगी क्या हमने देखा था ना तो उसने भी देखा होगा इसलिए तुझे भीचा था इस बर माप कर देजे भाई अगली बर वह हमसे बचनी पाएगी हाँ जॉन बेवकुफी में वहांथ से निकल गई काम तो बिगड़ गया है लेकिन अगली बार नहीं बचेगी वह ठीक है मैं देख लूँगा तुम का बार है ओके कि वैसे उस लड़की का नाम क्या है मीनल हा मीनल उस मैटर को अभी यहीं चोड़ते क्यों क्या हुआ अभी एक हपता जाने दो काब और कैसे तब तक उस लड़की के घर का अड़र्स पता लागा का रखो ठीक है हुम ठीक है अब किसलिए आये हो यहां यह घर भी उन गुंडों को दिखाने के लिए सुनो मीनल तुम जैसा सोच रही हो मैंने वैसा कुछ नहीं का मुझे आपकी कोई बात नहीं सुनी प्लीज जाओ बीटी पापा आप से ही मिल ले आये हैं अंदर आईए सर सर जानते हैं आपको अंदर क्यों बुलाया इसकी वज़ा आपकी पोस्ट ये आपकी इज़त नहीं है कोई बाहर देखना ले इसलिए आपको अंदर बुलाया मेरी बेटी ने इस केस से जुड़ी सारी सच्चाई तो आपको बता दी है उसके बाद आपको क्या चाहिए सर आपके और आपके डिपार्टमेंट की वज़ा से सिर्फ उसे परेशानी नहीं है बलकि पूरी फैमली को परेशानी है इसलिए घर खाली करके यहां चले आए अब यहां भी आप चले आए हैं सर बताईए सर केस खत्म होने तक मेरी बेटी आपके साथ तो नहीं रह सकती ना मैंने बेटा पैदा नहीं किया है सर लड़की पैदा किया है उमर चौबिस हो रही है शादी के लिए लोगों का आना जाना शुरू हुआ है इस समय भी पुलिस की इंक्वारी होगी तो कौन मेरी बेटी से शादी करेगा आप पूछ रहे हो ना आपकी बेटी से कौन शाद है आपकी बेटी जितना पड़ी उससे आप बहुत पैसा कमा सकते हैं लेकिन उसे जो पसंद है वो काम कर रही है बच्चे प्ले स्कूल सब पसंद है मुझे बागी अपनी बेटी से बात कर लो अरहा वास्तु ठीक नहीं था इसलिए घर छोड़ा ऐसा जूट मत बोलिये थार इस आ को तो मोझे आकेले में बात करनी थी अब बताओ क्या बात है फादर के डिध जेस्ट हुई थी उसका आधा सची मैंने बताया था माकर छुपा लिया थाा हाँ उस तिन फोटो में है जासिका की कार दिखी थी लेकिन उस कार में वो अकेली नहीं कोई और भी था महा मैंने एक और खार और चार लोगें को भी देखा था कौन थे पता नहीं पर दुबारा देखोंगे तो पहचान लूगे पहले नहीं बताया तो आप क्यों बता रही हो पुलस ओफिसर को सब कुछ बताना जरूरी नहीं है जिससे पसंद करती हैं उसे तो बताना चाहिए भाबी ज़रा अपना फोन देना प्लीज तुम्हारा कॉन क्या हुआ बैटरी खतम हो गई है एक कॉल करके वापस देता हूं आपका मौ ऐसे क्यों बना हुआ है मैं एक हफ्ते से देख रहा हूं कुछ तो अटेंशन या नर्वस दिखाई दे रही हो क्यों नहीं ऐसा कुछ नहीं है अब ओके अगर नहीं पूछना चाहिए तो नहीं पूछूंगा सॉरी विजय वो क्या है ने विजय बच्चा नहीं होने के दुख से ज्यादा मैंने इस घर में बहुत दुख जहले माजी और उनकी सारी सहलिया सबने कैसी कैसे बाती की थे तुम भी अच्छी तरह जानते हो ना लेकिन अब सब बदल गया है माजी तुम्हारे भाईया अच्छी तरह देखभाल करते हैं हां तो सब खुश है ना भावी इस बात पर भी कोई नाराज रह सकता है क्या अगर य है अब एसे परेशान होकर पैदा होने के बाद मेडिसिन हॉस्पिटल स्कूल कॉलिज के बाद क्यों पैदा क्या बोलकर परेशान होने वाले हो ऐसे क्यों बोल रहे हो और नहीं तो क्या ऐसे तो बिमार हो जाओगी बच्चे का क्या नाम रखना है किस स्कूल में डालना है तो वो प्लान करो पहले उस सब के बजाये यह लो पकड़ो इसे नाव चीज अगाँ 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 जेसिका के कार से मिली हैं इस चीजे इनने क्रोस चक करके देखा था मैंने यह वो सारे एविडेंस है जिनका यूस किया गया चाहे जितनी बार भी इस कच्रे को टटोल लो लेकिन वो बुक वही रहेगा, पिलो वही रहेगा, साबुन वही रहेगा, कंगा वही रहेगा, कुछ बदलेगा तु नहीं एक ये एक्जाम, एक ही क्वेश्चन पेपर, लेकिन मार्क्स अलग-अलग, ये कैसे हो सकता है? सर, सवालों को जो समझ जाओ, बुद्धिमान, ना समझ जाओ, बेवकोफ, लेकिन मुझे क्यों पूछ रहे हैं? जल्दी समझ जाओगे, ओ, इस पेट्रोल पम में CCTV कैमरा है के नहीं पता करो? सर, इतने सारे एविडेंस हैं, फिर भी इस बिल को चेक करने के लिए क्यों कहे रहे हैं आप? डेट देखो, जैसे का के गाइब होने के बाद, मतलब जिस दिन उसका कतल हुआ, उस दिन पेट्रोल फुल किया गया, आप समझ में आया? सर, समझ गया सर, आप पढ़ाई करके S.E.P. बने हैं, और मैं बस एक्सपरियेंस के बाद ऐसा ही बना हूँ, यह अंतर है सर, सर, आप से एक बात पुछनी थी सर, क्या? इस थाने में इससे भी बड़े बड़े और इससे भी खतरनाक केस पड़े हुए हैं, उन सभी केसों को छोड़कर, यह जेसिका केस को इतने इंपोर्टेंस क्यों दे रहे हैं, सर? अभी जवाब देना है क्या? बॉल इस इन यो कोट, सर. फाइव यहस बैक, आरसी स्टेशन में जब मैं इंस्पेक्टर था तब, एक वाइफ के लापता होने की कंप्लेंट लिखवाई थी, तब मैंने ज़्यादा सीरिसली नहीं लिया, वो कहीं गुस्ता होकर चली गई थी, दो दिन में आ जाई यह ऐसा बोला, लेकिन दो दिन क के बाद सिर्फ इसकी डेड़ बॉड़ी मिलने की न्यूज देखी मैंने, उसके बाद वो केस किसी और के हाथों में चला गया, लेकिन आज तक मैं उसका जवाब नहीं दे पाया हूँ, एक लिस्ट जैसेका के केस में उसके हस्बन को मैं जवाब देना चाहता था, बड़ लेकिन जल्द ही मैं इस केस को फुल स्टॉप डाल दूँगा कि अच्छा जवाब थावजीं को फिर दूए नहीं है, इस जवाब आदा यहां भाद भी रिखने में तो अप्डिए लग रहा है लेकिने नहीं से थोड़ा भी नहीं है बात करते समय फोन फट गया तो हम लोग वी ऊपर चले जाएंगे नगता है आज ये गधा अपने रोमांस के चकर में अपने जला कर ही रहेगा आए मेगजी पिछले हफते बुदवार को एवनिंग 430 4,422 रुपीज का 72.5 लीटर्स पेट्रोल किसी ने फिल किया था याद अरखना है थोड़ा मुश्किल है लेकिन कौन सी गाड़ी किसने भरा था किसी को अगर याद हो तो प्लीज बताओ सर कितना बताया था 72.5 लीटर्स सर करेक्ट 72.5 लीटर्स तो फिल नहीं कर सकते हैं सर लेकिन हाँ टैंक फिल जरूर करते हैं 62,80 लीटर्स मतलब हाँ स्कॉर्पियो फॉर्चुनर ऐसी गाड़ी होगी सर ओड़ी एसिक्स में कितना आता होगा सर 60 लीटर्स ही आता है सर आपने जो तारीख बताई थी उस दिन एक फॉर्चुनर की टैंक पुल की गई थी इतने दावे से कैसे कै सकते हो उस दिन मेरी वाइब का बड़्डे था सर उस दिन घर जाने से पहले मैंने उस गाड़ में पेट्रोल भरा था सर ब्लाक कलर था सर मैनेजर सर सीसीडीवी फुटच मुझे अभी चेक कर नेए ओके सर क्वें बोलो कहां हो जैसिका के केस में एंक्वाइरी में हूँ भूल गये मुझे पिक करने आने वाले थे कोई बातनी में खुदी थेटर आ जाती यहां भी रोमान शुरू हो गया हाँ ठीक है मैं तो तुम्हारी सेकंड वाइफ हो ना ए ऐसा मत बोलो क्यों नहीं तुम्हारी फर्स्ट वाइफ जादा इंपोर्टेंट है इसलिए वहां हो यार क्या हुआ कपड़े सूखने डाले थे वह उतारना बूल गई ओके अब आपस फोन गरता हूं बाई याँ उवाँ रड़ी है सब वही देख रहा हुआ हम सर जो टाइम आ अपने वत्राइघा है उसे ही देख रहा हूं ओके चंशाए कामरा टू को मैंसिमाइज करो किए कि जस पाइब खोड़ किए दूदा फॉवरड? कि हम एक पोषग मंटबर? थोड़ा रहा हो जाओ किएए नहीं अप्रिंग करेंगर ना को मां कुछी हो कि मैं फ्रीज है तो क् wrapping तब कि करू दोदार मां? कि लेहा है? उआ है? को लगरी हैं तूञ है फोकिस क्लियर निया बाजोली सीट बार फुल टाइट आमीनल, मैं कुछ तुमें फोन करने वाला था, क्या हो अपन, उस दिन चेस आगमी को चुछ में गार में देखा था मैंने, वो मुझे तुन्टे वे यहां भी आपँचा, क्या बात करें, उसी गार में, सिर्फ इतना ही नहीं, उस दिन जो मेरी चेन चुराने आय था, वो भी मैं इसके साथ है, और भी तौलों के साथ में तुम कहा हो आजो, मैं तो घर में ही हूँ, जो मैं बोलता हूँ करो, सबसे बहले में डूर लॉक करो, क्यों? जो मैं क्या रहा हूँ, में डूर लॉक तरो, चल्डी, चल्डी, चगपती, और इणी एग दॉर यह ज़िए क्या नहीं पेकार में वो भी परेशान हो जाएगे अब क्या करूं पॉलिस का पॉन करूं क्या फोन कट करके दुपारा कर दुपारा क्या कोई बात थी डिस्कनेक्ट मत कर ना तुम लाइन पर रहा हुआ क्या कि अब कर दुपारा को अब डिया है अरे मजनु की अवलाद सिसके बाइक लेकर चले गया ये फोन पर रहा भाई इसे पता ही नहीं है मिला सब्सक्राइबेद तु रहां कर दो दो आंखे सभी एसी इश टीवी फैन अफ कर दो कि अचोज़ ने कर दिया है यह दूर पर यूफाइडर है ना उसके नीचे जा कर बैठ जाओ नी में नावरी निसको कुछा कोुछा थी। अब सुनो, तुम्हारे पहचानवाले ठेल्टिक। को अब सुन्ध नुद को अब एप दर्वासा मत पूला में आने को चाहिसे को मिना करें इद युदी गोस्ट कोई मि आयए तर्वासा मत कूलना बढ़िए एक टूप जब ऑख एक डूण कर एक लाओ ऑई पटुड़ एक टार वका एक टूछ झाफ। पटूब एक लार हां कि अप्रेटेज। यहां नीचे तो कोई गाड़ी यही पर थी अब नहीं है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा जब तक मैंना बोलू दर्वाजा मत खोलना तुम अंदर ही रहो है सर कहां से आ रहे हो सेकंड फ्लोर सर यहां किसी कार को देखा नहीं सर मैंने कुछ नहीं देखा झाओ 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 सर यहां के सराउंडिंग के सारे सिगनल पर ब्लैक फॉर्चोनर कार को ट्रेसाउड करने के लिए के लिए के लिए ओके आसपास की सारी स्ट्रीट्स को अच्छी तरह से चेक करो ठीक है सर यहां मुझे बुलाने के लिए तुमने कोई प्लान किया था मुझे यहां टेंशन हो रही है तुम्हें मजाग सूच रहा है ओके ओके कमान कूल तुम्हारे घर पर मैंने दो पुलिस वालों को सिकुरिटी के तौर रखा यहां सकते है तो इससे एजी नहीं लेना चाहिए मुदर का पता लगाने के लिए तुमने कहा ता किसी और को क्लू बनना होता है लगता है तुम्हारा क्लू मैं ही हूँ ए ऐसा क्यों बोल रही हो बस एक हफते में यह केस खत्म हो जाएगा अच्छा तुमने जो कहा वो सच अच्छा नहीं मुझे नहीं पता लेकिन अब तो मैं तुम्हार लिए इतनी दूर आ गया हूँ एक ग्लास थंड़ा पानी तो बनता है मैं क्यो दो पुलिस वालों की तर तुम नहीं दोगी तो क्या जैसे मेरा घर तो बहुत दूर है ना मैं खुदी बीलूँगा तुम अ घर बहुत बाद है सब्सक्राइब कर दिया है मेरी बेटी इस परिवार में खुश रहेगी इसलिए यहाँ शादी करवाई थी अब यहाँ अगर उसकी मौत लिखी है किसे पता था अभी हमेशा मुझसे कहती थी एक अच्छी पत्नी होने से ज्यादा एक एक बच्चे की मां बनना जरूरी है क्या सब जैसा कहते हैं मैं बच्चे को पैदा करने की मशीन हो क्या मेरी कोई इजट नहीं है क्या ऐसे नजाने क्या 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 कहती रहती थी लेकिन उसने ऐसा क्योंकि असमज में नहीं नहीं आ रहा यार मेरी बेनी इसकी जुद में सार इम रिपोस के हिसाब से शरीर पर कोई खरोश नहीं है सर बस गरदन पर रसी के घिसने के निशान है सर इंटर्नल थ्रोट दबने की वज़ा से उसका दम खुटा है सर आपको जो शक्ता वैसा किसी के भी आने का कोई सुराग नहीं मिला है सर मा या भाई के स्टेट्मेंट के हिसाब से पैसे या जिवर किसी भी चीज की चोरी नहीं हुई है सर अभी के हिसाब से मोड और डेथ सुसाइड ही है सर लेकिन क्या कारान है क्यों है ये बात आपके भाई से इंक्वारी करने पर ही पता चलीगी कि ऐसे अमने क्या मांग लिया था एक बच्चा ही तो मांगा था जब भगवान खुद देने को राजी हो गया तो तुम मूँ मोड़के क्यों चली गई है अज एसे आपने कुछ मांगा ही नहीं था आपनो जो पैसे मांगे थे वो देने के लिए तो तयार थे हम उससे पहले म कुछ भी मत बोलिये आपके मांगे बिना उसने पचास लाग मांगे क्या इसके पापा ने कहा था कि हम देए देंगे जो करेंख आपके पेटें लोगों से रुख कयो होते हैं तो आज मेरी बेटी सिंदा होती है हम पर इर्जाम लगा रहे हैं हम ने ऐसी क्या है इसा क्यों किया है पेटी है अब कि विजय तुम भले अपने भया भावी को बेकसूर समझो लेकिन मुझे कुछ गलत लग रहा है जो भी है क्लियर बोलो उस दिन तुम्हारे घर पर फैमिली ग्रूप सेल्फी लेकर मैंने फेस्बूक पर अप्लोड किया था उसके बार मेरी फ्रेंड रिखा ने कैसूली मुझे फोन किया था बातों बातों में मैंने उसे बताए कि भावी प्रेजनेंट है तो उसने भाया क बारे में एक बात बताई कैसी बात वो एक डॉक्टर है छे महीने पहले वो जस फर्टिलिटी हॉस्पिटल में काम कर रही थी वहां दुम्हारे भाईया गए थे टेस्ट में पता चला कि उनमें बच्चा पैदा करने की क्षमता 10 परसेंटेज भी नहीं है किसी भी ट्रीट करने जैसा क्या है विजय हो सकता तुम्हारी भावी का अपनी पुरानी कंपनी में कोई कॉई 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 हो या फिर एक्स्ट्रा मारिटल अफेर को दें नहीं पात आता तुम्हारी नहीं एक अधिय जिए न था कॉन की प्रसाइए निए क्रेंड प्रसाइब प्रसार और बापिसर वे शर अभी की सरी रिपोर्ट्स अभी आई था कर दो दो कर दो दो आंगा, झालोगा. जग्पती, सी है? जथे चैसिका टोस्पी रपोट्स लेगा झाल इस मेडिशन के इस्तेमाल गर्व के डवलमेंट और तंदुरुस्ति के लिए कुछ सेलेक्टेड हार्मोंस पैदा करने के लिए किया जाता है प्रजनन शम्ता मतलब टेस्ट्यू बेबी आई राइट नहीं एक्जेक्ट वही है ऐसा भी नहीं कह सकते हैं इसलिए एक बात और ध्यान देने वाली है वो क्या पिछले महीने मंत्री बद्रिनार जी की बहू का सुसाइट केस हुआ था वो याद है ना आपको अन्नानगर वेस्ट इसेक्टली वो ही उनके शरीर में भी ये मेडिशन पाई गई थी आप पॉलिटीकल स्टेट्स की वज़े से पेपर में ज्यादा नहीं डाला था प्रेस्टीज की वज़े से येस डॉक्टर बत तीन लोग मरें इसमें कहीं तो प्राब्लम है प्रॉब्लम कहा है उस पर तो हम शक नहीं कर सकते हैं लेकिन सभी लेडिज के हस्बेंट से बात करेंगे तो कुई ना कोई क्लू मिल जाएगा तुम खाना खाओ बेटा मैं पापा को दवा दे के आती हूं आ गया लेट हो गया तुछ हम एक्चली भावी के केस में लगा था तो लेट हो गया कैसे कर लेते हो तुम क्या जूट बोलना पुलिस से छुपा सकते थे लेकिन मुझ से नहीं छुपाना चाहिए था जूट क्या बोल रहा है तू बावी के बारे में क्या बावी के बारे में बावी को क्यूँ मारा क्या बोल रहा है बावी के बावी के पेट में तेरा ही बच्चा था ना क्या बगवास कर रहा है अभी के बारे में क्या बोला तूने जाथ बॉजे पुलीस वाला तो क्या कुपी बोलेगा तू जा बढ़ा तूने तूने क्यों छुपाया हाँ छुपाया वो गलत नी लगा तूजे जा चुपाया मैंने मैंने क्या चुपाया तू जो चुपा रहा वो बत-दा छोड़ मुझे, यही बगवान, मैं करो छोड़ दे, छोड़ दे मुझे, जोड़ो इनको, क्या कर रहे हो तुम लोगों को, क्यों जगड़ा कर रहे हो, मा, भाबी से जोड़ी कोई बात छुपा रहा है, पूछो इसे, तु पागल हो गया, मैंने कुछ ने चुपाया, ए, मन कितनी बार मेरे सामने ही आपने भाबी को टॉंट मारा था, चाहे कोई भी घर पर आये, कोई खास बात है क्या यही पूछते रहते थे, बाहर जाओ तो कुछ नहीं है, यही बोलते रहना, कोई भी डॉक्तर, कोई भी एस्पिताल, बस आपको इस बच्चा पैदाओ कर मिल कितनी बार मेरे से बाहुamaan, के पर अपने बाहु दुन का टॉय às अब बोल! बताने बोलो क्या सुनना, मेरी ही कमी है, मेरी ही कमी है, मैंने गल्ती की लेकिन तु raising, अब आ िधा आये, प्यस्तिता है, वेसा कुछ भी नहीं, तो खुद अच्छे से जानता है ना जाने कितने हॉस्पिटल, कितने डॉक्टर, कितने मंदिर में मैं और तुम्हारी भावी होकर आये थे आखिर में एक भरोसे मंद हॉस्पिटल में अपॉइन्मेंट मिला पहली बार हमारे अस्पताल आये हूँ ना? हाँ, डॉक्टर आप कहां काम करते हैं आर के स्टील्स में चीफ इंजिनियर हूँ मतलब हीट जहां बहुत ज्यादा है वहां काम करते हो आपकी सेक्शोल लाइफ तो ठीक है लेकिन बच्चे के लिए देखा जाए तो आपका स्पर्म काउंट मतलब शुक्राणूओं की गिंती नॉर्मल है लेकिन मोबिलिटी स्पीड हेल्फ ने सब वीक है आजकल के कपल्स में अक्सर यह परिशानी देखी गई है जिसका कारण है उनके काम करने की जगा मेंटल स्ट्रेस आपका खाना सब माइनी रखता है यह कोई पर्मनेंट प्रॉब्लम नहीं है थ्रू प्रॉपर ट्रीट्मेंट इ सिक्स्टी परसंट कंफर्म है कह सकती हूं बाकि चालिस परसंट वो तो इश्वर के हाथ में है आपको अगर लेट लग रहा हो तो एक और तरीका है कैसा तरीका डॉक्टर आर्टिफिशल इंसेमिनेशन मतलब इसमें सोचने जैसा क्या है आजकल की दुनिया में हस्बेंट द्वारा बच्चा ना पैदा कर सकने वाली लड़कियां किसी और के शुक्राणों की साहिता से लीगली बच्चे पैदा करें आजकल रही है ऐसा होते हुए यह तो आपके हस्बेंट का ही होगा इसमें सोचना क्या कि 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 अभिनाया जिसने आत्मत्या की उसके ब्रदर इनलो ने बताया रियली इट्स पिटी अपाउट डेट गर्ड पता नहीं चला उसने सुसाइट क्यों किया आने वाले पांच महीनों में उसकी गोद में बच्चा होता कि आर्टिफिशल इंसेमिनेशन के तरीके से बच्चा पैदा करना सच में सेफ है क्या डॉक्टर इसमें क्या शक है यहां रिस्क वाली बात की जगा नहीं है आपकी भावी मर गई है इसलिए ऐसा बोल रहे हो यह थोड़ा चाइडलिश है सिर्फ मेरी भावी नहीं मरी है आर्टिफिशल इंसेमिनेशन करके बाकी तीन लोग और मरे हैं यह भी चालिश लग रहा है ना एक्स्क्यूज मी आपकी भावी की भाथ ती इसलिए बोला बाकियों के बारे में आपकी व सवाल पूछ रहे हैं पुलिस वाले तो सवाल ही करते हैं ना मैं यहां नॉमल एंक्वाईरी करने आया था लेकिन आपकी बातों के बाद अब मुझे ओफिशल एंक्वाईरी करने पड़ेगी मेरे भाईया बच्चे पैदा नहीं कर सकते दूसरे हॉस्पिल से यह रिपोर्ट मिल चुकी है इस बार में आपका क्या कहना है सिंपल सरदर्द लेकर किसी डॉक्टर के पास जाओगे कोई साधारन दर्द बताएगा और कोई डिहाइड्रेशन बताएगा कोई एम राई करने को बोलेगा लेकिन कौन सही डाइग्नोस करके ट्रीटमेंट कर पाता है वही ज़रूरी है यह सही है कुछ डॉक्टर्स तो स लेकिन हम वो सारी रिकॉर्ड्स सीक्रेटली मेंटेन करते हैं प्राइवेसी मेरेज बताकर सेलफी लेकर फेस्बूक में डालने जैसी बात है नहीं आप लोग सीक्रेट मेंटेन करते हो किप अप एप एनीवे लीगली आपके फ्रेंचाइजी में किस-किस अस्पताल में इतनी जंदी नहीं मिलेगा आपके हस्बंड इस हॉस्पिल के डीन ही नहीं लेकिन इंडियन मेडिकल अस्पोसियेशन के वन अप बोर्ड मेंबर्स है तो आप एजील अरेंज कर सकते हैं मैन्यल और होल सस्टम रिपोर्ट्स एक भी मिस्नी होनी चाहिए शूर कल सुभा मिल जाएगी सॉरी मैं अगले दो घंटे में चाहिए ओके मैं डिपार्ट्मेंट को इंस्ट्रक्शन दे दूंगी फ्यू दोंट माइंड प्लीज मेक इट नाव हमारे हास्पिटल में जितनों का ट्रीटमेंट हो रहा है सभी पेशेंट्स की फुल डिटेल्स इमेजेटली अरेंज करो थांक यू डॉक्तर आगे कुल भी डिटेल्स की जुरुआत पड़ी तो मैं आपको कांटाक करो शुल कि क्या किषिए बालू सलून सरशेविंग कराने वले हैं क्या कल का दैनिक भास करोगा वो लेकर ठीके सर कि यह लीजिव अ हालो, तुलसी बोल रही हूँ, आपको आना ही होगा, प्रोब्लम सीरियस है सर, वर्मा होस्पिटल के आर्टिफिशल इंसेमिनेशन तरीके से गर्बधारन करने वाले सबी लोगों से पुष्थाश कर ली, उन में से विद्या, आपकी भावी अभिनया, जेसिका के साथ छे औरते हैं जो प्रेगनेंट होने के बाद मर गई है इन चारों की नैचुरल डेथ हुई है, किस वज़ा से मरी है ये उनकी फैमिली को भी पता नहीं पता नहीं किस की गलती है यही तो समझ में नहीं आ रहा है, अस्बताल की गलती है या कोइंसिडेंट है या फिर पताल की बाद है क्या हो असर? मैं एक्स्ट्रीमली सॉरी विजय उस दिन तुम्हारी भावी के पारे में जो भी कहा वो गलत था क्या की में जब मैं गूमता था भावी मुझसे मजाक में पूछती थी ऐसा क्या बड़ा केस है चाहो तो मैं तुम्हारी हेल्प कर दू लेकिन अब भावी भी उसी केस का हिस्सा है तु अब भावी की डेध के जर्ए उन चारों की डेध के पीछे का कारण पता लगा सकते हैं 23 उसका ही मुझे जवाब जानना है सिर्फ उस हॉस्पिटल में पिछले 6 सालों में 436 आर्टिविशल इंसेमिनेशन ट्रीटमेंट हो चुकिया है उसमें 6 लोग मर गए सिर्फ इतना ही नहीं आदे लोगों की फाइल्स में 23 नंबर का कोड इस्तमाल किया गया और तो और भाइया और हम से चुपाकर भावी ने अपने खारवालों से 50 लाख रुपे मांगे हुए थे भाइया और हॉस्पिटल इन दोनों को पैसे नहीं चाहिए थे तो किसी तीसरे इंसान को उन पैसों की ज़रूरत थी माइम बिल कि अधार को पॉन करें तो अथाते हो नहीं हो अश्पिटल आपको अश्क्रिम दिलानी पड़ेगी तीक है ना ममी को नहीं पतांगी यह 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 हो यह है बड़िए ना को डोड़िख सब्सक्राइबरा मुझे आपकेर को मेरे अच्छास मैं बहुत लेट आपको गई मीनल यह सब जो हो रहा हॉ उसे देखे हुए यह केस मुझे ब्लाक्मिल का अपका है अज़ मिर्थ! पुलिस वले के घर में हाथ बढ़ डाल उसी दिन कहा था मैंने नहीं सुना तूने अब देख सेंटी मेंटल और इमोशनल जगह से पैसे नहीं निकालने चाहिए थे हाथ डालना गलत नहीं था उन दोरों को जिन्दा छोड़ दिया वही गलत था खुद गलती करके मेरी तरफ पुली मत कर जब तक मामला ठंडाने पड़ता अगला टार्गेट टीले करते हैं बिलकुल नहीं हाथ डाल चुके है बड़ा टार्गेट है अम आउन दू दिन में मेरे हाथ में आ जाएगा किसी बरभरोसा मत कर तुझे खुद ही यह काम करना होगा गॉड़ इट टीक है किसी को अंदर मताने दें तुम्हें कितने बड़े रिस्क में फसादी आना अम एक्स्ट्रीमी सॉरी वह तुम्हें मारने आये थे या मुझे मारने आये थे जाहे जो भी और अभी तुम्हारा सेफ रहना जरूरी है तुम अस्पिताल में जब तब तक हो दो पुलिस वले तुम्हारी सिक्यॉरिटी में रहेंगे रोखे इसलिए वापस इस हॉस्पितल में अग्विट करवा दिया तो तुम नहीं रहोगे क्या मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं यह किस फिल्म का डायलोग है ठीक है पुलिस टेशन में थोड़ा काम है मैं जा कर आता हूं टेक रेस्ट विजय वो आखिर ब्लैक्मिल क्यों करेंगे कि देखते हैं कि आगे तुम बच पाओगी या मैं थोड़ा सबर करो बहुत जल्द इस बात का खुलाचा हो जाएगा तुम इससे बच नहीं पाओगी मैं अपने पेट में पल्रे बच्चे की कसम खा के कह रही हूं मैंने कोई गलती नहीं किया मेरा भरोसा करो प्लीज मेरा भरोसा करो कट एक्सिलेंट शॉट होके है है मैं मुझे भी पूलीस ओफिसर आपसे मिलना चाहते है है कि अधिक है मैडम एक माँ अपने बच्चों को कैसे पाले आपका सीरियल देखकर ही आजकल औरतें सीखती है मैंने चड़ा दिया सर आप शुरू हो जाएए आपकी वाइफ कंसीव है ये बात इन्हें अस्पिताल में देखने के बाद मुझे पता चली कंग्राचिलेशन्स थैंक्यू पब्लिक लाइफ में आते ही तुलना जलन पैसा दुश्मन यह सब मिलने लग जाते हैं सब आपके साथ ऐसा कोई दुश्मन जुड़ा है ऐसा तो कोई नहीं है सर अएवान एसा को लेकर इन कुछ हफ़तों ऐना कोई रीदेशन्स ऐसा कुछ, थ्रेट्स, ऐससा कुछ ऐससा कोई थ्रेट्स यह थ conspiracy Mother निडर होकर बताना, आपको जो भी सपोर्ट चाहिए, वो मैं और डेपार्टमेंट देगा. सर, वो होगा. नहीं, वो, मैंने कहा ना किया, ऐसे कॉल नहीं आई करके, तो आप बार-बार क्यों पोछ रहे हैं? नहीं, सर, आगे ऐसा कोछ हुआ, तो यू किन कॉल मी एनी टाइम, सर, जो चीज है ने उसकी बात क्यों कर रहे हो आप, वी निट सम प्राइविसी. एनीवे, आपने कॉफी बलाई, उसके लिए थांक्स, मेरे नंबर की जरूरत आपको नहीं बढ़ेगी, चलता हूँ. अच्छा, आप इतने सारे डायलोग बोल लेती है, वो कोई लिखकर देता है, आपने मन सही, जी सर. सर, वो लड़की बले ही ज्यादा बोल रही है, लेकिन अच्छी है, पर उसके पती की शकल देखकर ही गुसाता है, सर. यह जी सीरियल में एक्टिं कर रहा है ना, मेरा वश चले तु इसको निकालकर लॉक आप में डाल दो और दूसरे को रखनू, सर. रवी, इमेडिये दीवी आर्टिस्ट मदन और खौशलिया, इन दोनों के मोबाइल नंबर्स और घर का लैंड लाइन नंबर्स तु रन टैप करो, प्रिटिकुलरली, अल थी इंकमिंग कोल्स शुद बीर्कॉर्ड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ड़ सर, बुद इमिंग सर, आप ने जिस नंबर को ट्रैप करने को कहा था, उसमें पाच मिन पेले कॉल इती सर, उसे रिकॉर्ड़ड करके सेफ कर लिया सर फोन क्यों उठाया, वो ना शुटिंग बर थे, इसलिए फोन नहीं उठाया, यह बताओ, पैसे कब ते रहे हो, सॉरी, आज शुटिंग कैंसल नहीं उपाई, कल बैंक से विट्रोग करने माले हैं, कौन सा बैंक, संग्रम नकर के, SBA बैंक, गर विजयना कर में है ना, हाँ पैसे लेकर घर के दर्फ निकल जाना, चीक है, जो डील की है, उसके मुताबिक, अगर पुरिस वालों की पास कहे ना, तो तुम्हारे स्टेटरसोरी बेच, बता भी नहीं चलेगा कि कब मेंट कहीं, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, हम दे दे देंगे, पैसे बात किये है, वो ट्रेस आउट करना मुश्किल है, सर, या तो उन्हें बैंक के पास से पकड़ना होगा, या फिर घर पर जाकर पकड़ना होगा, ना बैंक, ना घर, दोनों जगे उनकी सेफटी नहीं है, घर जाते समय ही, पैसे हाथ में लेने का उनका टार्गेट है वो कहाँ पर लेंगे, उनके दुबारा फोन करने पर ही हमें पता चलेगा, वो ब्लैक मेल क्यों हो रहे हैं, पता नहीं चल रहा है सर, लास्ट टेन सेकंड्स, रिवन करके प्ले करो, जो डील की है, उसके मुताबिक अगर परस वालों की पास गहना, तो तुम्हारे स्टें है, सर वो लो कि अखिर गयान से, हो यू सर वो खुर में बैठ रहे हैं, गयास, गिट स्टाटिट आने आकर पैसे ले लो स्टाब्स, श्टॉप, स्टॉप, स्टॉप, जब रहते हैं, जल्दी चल… कुमार बोल रहा हूँ सर आपका बहुत बड़ बड़ा फैन हो इसले विजोड में तो आपने उलाई दिया था सर लेकिन मैडम ने क्या फैंटास्टिक पर्फॉर्म किया था सर मजा आगया था सर आप लोग मेरी वाइब से बात कर लिजे प्लीज वह आपकी बहुत बड़ी सर आपको बात करेंगे तु उसे बरोसा हो जाएगा सर कि मैने आपको इन फोल लगाया था ब्लीज बात कर लीजे जा कह रहो हूँ सर नाइबोस दे दिया बोल जा कर स्टुबड स्ट्पाइब अजय को बद Stream स्ट्पाइब व्योंसांट झाल झाल है खिर वreckाल ना से ख और बाराँ ना हो तगा ना कर दो कर दो फिर शले हो व incent कंप पमस्टार प्रन हो टो ना है है हम झाले ना भर खाल प्रुस्टार है ock हम एम फटस्टा कि गॉउच्टा है लग्ज़ को! कर दो कि अावा! कर दो! को ऑफाइ! अउन्हें जब तेरिया थे लिसी नहीं विवे लुटे देली है विवे लिवे अपने अपने लिवे में थे लाग! विवे ले झेल Mobal maul कारकहिए क्या हआए सulsive अच्जी क्यों चेक रहो क्यों बिर्द्धक कारम्ज़ा खाल्ट अब कारम्छु का बर्दूब लुका divis डास्टरी लोगीथ नैसे विलकियो College घंड रखि अपना श्रॉड़ो गया साफ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मोरा सथ झाल झाल कि अवान वड़ा नवड़ा नवड़ा है झाँट प्रीद परिभड़ प्राइब दो चली नियुक्त है झाल झाल कर दो कर दोक एजा कर दो एंग आड़ी ओके सर् अपर्पार्टमेंट न में कोई उपरेशन होता है तो इसके हमेशा दो प्लैन होते है एक प्लान ए, दूसरा प्लान भी, तेरे फसने की वज़ा प्लान भी. बोल, क्यों ब्लैक मिल गिया था? फादर, जैसिका, विद्या और मेरी भावी अभी नया, और नजाने और कितने लोग. बता क्यों किया ये सब? आफूपपेड आफू में आफूपप आफूपेड, इसेडा सिर्जाने हे उनया, जब हमितर्ब उन सुंळेड से मैं डिक्ते हैं, इसेफित हैंने, तूसरे पर दिए हैं, उनक्षाम हुआ चाट्रा किया विए, ये सब ये ये सबरीक्त, स्बराए रीधा टियौक्शा पए जाएंगे दोस दिन बाग्यों के गुना भी सामने आजाएंगे वही पूछ रहा हूं वहां हॉस्पिटल में क्या चल रहा है डॉक्टर्स क्या कर रहे हैं डॉक्टर्स सिर्फ डॉक्टर्स ही हैं क्या जैसिका स्काई टीवी एंडी की वाइफ वो एक बड़ी क्रिकेटर फैन है यही पता है ना आल राउंडर विनो नहरा की वो भागलो जैसी फैन थी आटोग्राफ लेते फोटो लेते हैं लेकिन इसने क्या किया पता है उसका होले वाला बच्चा उसी की तरह क्रिकेट प्लेय होना चाहिए इसलिए उसी क्रिकेट प्लेयर के शुक्राणों कई लाखों में वर्मा हॉस्पिटर नेट्वर्क स्पाम बैंक से खरीते थे वो भी अपनी पती से छुपा कर मिनिस्टर बद्रीनाथ को अपने बेटे का वारिष चाहिए उससे ज्यादा अपनी राजनीत के लिए वारिष चाहिए सोचने वाला एक इनसान लेकिन उनके बेटे से वो नहीं हो सकता था इसलिए अपनी बहु का रिष्टा भी भूल कर खुद के शुक्राणों को ही शी को गलती किसकी है दूसरे पैसों के लिए गलती करते हैं तो हम उने रोकते रोकेंगे लेकिन पैसे मांग करो सुनने वाले फादर और सच बोलने वाली जैसिका को हमेशा की लिए सुला दिया मिनिस्टर हाथ नहीं आ पाया इस दिये, उसकी बहु बिद्या को सच बता दिया वो क्या कर दी? सुसाइड कर दिया डॉक्टर, जैसिका, मिनिस्टर उन सब की गल्तियों को छोड़ो मेरी बापी ने क्या गल्ती की थी सची सुन्दा है ना हेलो अब इन्या हां बोल रही हूं आप कौन मैं कौन हूं वो जरूरी नहीं है लेकिन तुम्हें एक बात जानी जरूरी है हलो तुमसे कुछ जानने की जरूरत हैं हलो तुम्हे क्या चाहिए युजा ह्यों सबना तुम्हें कुए फाइदारी होगा तीन मैंने घु度 भराई और छह मैंनों में प्रिगनशी डेट है ऐसे घुद rif rand तो क्यासे चलेगा इतने पर उस्सा करोगे तो कैसे तुम्हें एक बात नहीं पता है वो बताता हूं सुन लो तुम्हारे पेट में भले तुम्हारा बच्चा पाल रहा है लेकिन वह तुम्हारे पती का बच्चा नहीं है डॉक्टरभटर तुल्सी वर्मा होस्पिटल कर तिम शुक्राणूं तुछियों तेरे पती को ही बता है यह समझ रही है न तुम्हार आए तो यह यह क्या बोलो तुम अगर विश्वास नहीं तो दोप्टर से जाके पूछ ले क्या साच है बता चल जाएगा तेरे पेट में छूपन रहा है वह तेरे पती का नहीं है जो तेरे बच्चा पैदा होगा वो तेरे जैसा लिखेगा जरूर लेकिन तेरे पती जैसा नहीं दॉक्टर, क्या हुआ ? बोलो, मेरे पेट में जो बच्चा है वो मेरा ही है, ना इसमें क्या डाउट है ? तुम्हारा ही बच्चा है वो बात नहीं, डेक्टर यह मेरे और मेरे प्ति का ही बच्चा है ना बताए मुझे जबाब देचे डॉक्ट प्लीज मेरे पेट में जो बच्चा हो मेरे पती का ही है नहीं तुम्हारे पैट में पल रहा बच्चाDe तुम्हारे हस्बन के शुक्रानूं से बना बच्चा नहीं है स्पर्म बैंक से लिए किसी और के शुक्रानूं से बना बच्चा क्योंकि तुम्हारे हस्बन के शुक्रानूं द्वारा किसी भी तरीके से बच्चा नहीं पैदा कराया जा सकता तो फिर आप में मुझसे जूट क्यों बोला डॉक्ट अगर सच बोलती तो किसी और के द्वारा स्पर्म से ट्रीट्मेंट करवाने के लिए हाँ भूलती क्या अगर तुम्हारी फेमिली को बिना बताय करते तो क्या तुम्हारे हस्बेंट मानते लेकिन ऐसा करनी के ज़रूरत क्या थी आज किस दुनिया में कई सालों तक बच्चे ना होने पर एक लड़की और उसके हस्बेंट को सोसाइटी किस नजर से देखती है एक डॉक्टर होने के नाते मैं जानती हूं वो तुम्हीं ना जेलना पड़े इसी लिए एक मा की तरह सोचा मैंने अब बोलो मैंने जो किया वो गलत है क्या तुम्हें अगर अब भी गलत लगे तो मेरे खिलाफ एक्षन ले सकती हो इधर देखो तुम्हारे लिए ना सही सोसाइटी और हस्बेंट के लिए उससे जन्म देना ही पड़ेगा अथिर तुम्हें क्या चाहिए झाय तेरा भशो तेरह पताना चले तो उसके लिए में में एक दील कर ले उसके कीमत बच्छाँ इतनी पैसे मेरे पास नहीं है तेरे पास या तेरे पती के पास भले ही नहीं हो तेरा पाप बड़ा आदमी नहीं है लेकिन अभी केज जीता है इसलिए कम भी नहीं है चार करोड की जाहदाद मिली है उसमें से बस 12.5 परसंटेज उनकी बेटी मागने जाहेगी तो मना नहीं क अधी को या पुलिस को बताने की कुशिस की तो चार महीने पहले तीवी अपीपर में देखा ही होगा ना साच बताने वाले जैसिका और उसे सुनने वाले चर्च फादर मारे गए थे आज कल तो मैं आफिस में भी ठीक से काम नहीं कर पा रहा हूं लड़की पैदा होगी तो क्या नाम होगा लड़का पैदा होगा तो क्या नाम होगा लिष्ट बनाने में ही टाइम निकल जाता है अब को क्या चाहिए लड़की या लड़का इतने सालों बाद हमें एक बच् अर्विन नई ए एस ए फॉर अर्विन एस फॉर श्री अभन्या बच्चे पर पिता अकेले थोड़ी हग जमा सकता है सारा दर्द सहकर पापा की पहचान बताने वाली तुमको मेरी तरब से इतनी इज़द तो मिलनी चाहिए थी ना हुआ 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 है हुआ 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 कि क्या हुआ अभी अचानक चली आई है इसकैनिंग के लिए तो अगले हपते ही बोली थी आई होप युआ कम्पलीटली क्लियर और अल राइड नौ मैं बात कहूं मानेंगी नाप बोलो ना इसलिए तो मैं यहां हूँ मेरा अबर्शन कर दीजे डॉक्तर यह क्या कह रही हो हां डॉक्तर मुझे यह बच्चा नहीं चाहिए डॉक्तर यह तुम्हारा बच्चा है नही यह मेरा बच्चा नहीं है मेरे पेट में अगर कोई बच्चा होगा तो वो सिर्फ मेरे पती का ही होगा एक लड़की के लिए मा बनना कितना जरूरी होता है शायद तुम समझ गई होगी सिर्फ मा बनना ही काफी है क्या उनके साथ इमांदार ना रहूं मैं उनके साथ वफ यह जहात्ती रहेंगी इस सिर्फ बच्चा ही ज़रूरी है क्या मुझे बच्चा नहीं हुआ तो मुझे कैसे रखेंगगी यह बात मुझे नहीं odpow है यह मैं मैं उनका श्रीय के बहुत ख्याल रख सकती हूं तुमारे हजबन की पर्मिशन से यह similar किया सकता आप उनसे क्या कहोगी यह मैं नहीं जानती हूं मुझे यह बच्चा नहीं चाहिए आपको अपने आपको बचाना है तो जो मैं कहते हूं वो करो मैं इतने दिन प्रसॉर पीडा के लिए उस्सुक थी लेकिन अब यह दर्द मुझे नहीं चाहिए मन भावन इश्वर है मन भावन है पावन बच्चपन है मन भावन है निर्मल निर्मल ये पर है उजला उजला कर एक एक कण में हो बस मन में तेरा ही ये रो हर एक जन में भूले पन में हो तेरा ही स्वारू मन भावन इश्वर है मन भावन है पावन बच्चपन है मन भावन किसे मिला है अर्विंद है क्या वो वो तो अभी ओविस निकल गया आप लो कौन है मेरा नाम जीवा है मैं इसका कॉलेज क्लासमेट हूं आज उसने घर बुलाया था मुझे उन्होंने मुझे कुछ नहीं बताया आप रुकिए ठीक क्या कर रहा है मेरी आवाल भी तुम नहीं पहचान पाई है वो तुमने डील के लिए हां के दिया था ना बस इसलिए डील का फैसला करने के लिए हम यहां चले आए जिस दिन जिस सकंड से तुमने इस बच्चे लिए ना कर दिया तब ही पता चल गया कि जब चहो जिस समय चहो तुम हमें फस्वा सकती हो बहुत बड़ी गलती कर रही हो तुम गलती कर दी उनसे और वीजे को नहीं बता पाई आसानी से नहीं मारेंगे इसका भी तरीका है मेरे पास इमोशनली मैं तुम्हें एक चांस दे रहा हूं जान यह मान नहीं रही है तुम खोदी बॉल दो स्पिकर रों करो ठीक है यह देखो भी तुम चाहो तो हम डील कैंसल कर देते हैं तुम्हें कोई पैसा देने के जवर नहीं है लेकिन तुम्हारे पेट में जो बच्चा है उसे तुम कुछ नहीं करोगी जो बच्चा होगे उसका बाब भले ही तुम्हारे पती नहीं लेकिन मां तो तुम ही होगी ना आखिर तक तुम्हारे पती बच्चा सब मिलकर खुछ रहो करो देख लो अगर मान जाये तो ठीक है अब बोल बच्चा चाहिए या नहीं हुआ इट हुआ इड़ था करुआम्हा है हुआ इड़ प्रेरी तो सर यह क्या सर गोली मार दिया अपने यही तो सब बाते जानता था सर एक लोते गवा को गोली मार दिया अपने किस बात का गवा हुआ है है कि अपने बिद्ध एक यह चुछ चोड़ते हैं इस सें कोछ असिलने कर भाएंगे मरने तो इसे कि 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 अज़िसर कि सर्च क्यों भाई सर्च कर रहते तो में क्या करना चाहिए पिस्तोल को समाल कर रखना चाहिए था ना हम लापरवा हुए और उसने हम पर गोली चलानी शुरू कर दी अच्छा हुआ शर ने उसे गोली मारकर हमारी जानबाच चली थैंक्यू सर सर पुरा रिकॉर्ड हो रहा है सर सब रिकॉर्ड हो गया क्या हां सर गधा शकल देखो इसकी डिपार्टमेंट में जो मिलेगा उठाकर ले जाओगे वह चार्ज है कि नहीं बैटरी सही है कि नहीं यह सब कंडिशन चेक करने की ज़रूरत नहीं है उसकी सर्विस करवानी थी यार उठाकर यहां लेकर चले आए और अब आधाए रिकॉर्ड हुआ होगा बात समझ में आई कि नहीं गोली मारने का से नहीं रिकॉर्ड हुआ होगा सॉरी सर यूजलेस फैल लॉज आएम एकजिट्ट सर्व हॉस्पिटल में आडिफिशल इन्सीमेनेशन के हुए सभी कपल्स की डीटेल इस सिस्टेम में सर यह उस हॉस्पिटल का औरीजल सॉफ़़एर है राइए सर सर्स इतना ही नहीं सिटी के सभी हॉस्पिटल के सॉफ़़यर को हैक करके सारे डेटा कलेक करके रखे मिस्टर विजय आपने डियने टेस्ट के बारे में रिपोर्ट मागी थी वह मिल गई है जो तीन औरते मरी हैं उनके पेट के गर्व की वजए वह मेल डियने हैं जो उनके हस्बेंट के नहीं है हाँ पता है एंड वन मोर शॉकिंग न्यूज तीनों लेडिस जो मरी हैं उनके घर्व के अंदर मिला डियने एक ही इंसान का है लेगली यह सही हो सकता है लेकिन तीनों मर चुकी है ट्रीट्मेंट देने वाला वो डॉक्टर या शुक्राणू देने वाले उस पंप बैंक से बात करेंगे तो इसके पीछे कौन है वो पता चल सकता है पता है रफ़ नम क्या बता है? जॉन मैथ्यू सर्व तुम्हारी वाइफ का नाम? दोन माव? सुझीता सर्व शी इस अ डॉक्तर आप तुम मेडिकल रेव मतलब लव मैरेच हुई है ये बोले हाजी सर, कितने दिन से दिखाई नहीं दी, दो दिन से सर, सबसे पहले एफ आयर लिखा दो, उसके बाद में देखुँ हूँ सर प्लीज सर, उसे कैसे बिपूना ही है सर यह सर, आटिफिशिल इंसिमिनेशन, यह दॉक्टर के तौर बें मैंने कही लोगों को बताकर यह छुपा कर किया है, तो मैं क्यों न करा हूँ सुझी, मेरा बच्चा नहीं दोगी मुझे, जो मुझे मापा कहकर हुआ रहे है मैं तुम्हारे जसे बच्चा पैदा करो पागल हू क्या मेरा बच्चा कैसा होगा यह मैं डिसाइड करूँगी और मैं पैदा करूंगी, समझ गये न तो पती, फैमिली, बच्चा करके, तुम्हारी दासी रहो तो अच्छी हो ना, बच्चा पैदा करने के लिए ना पती की ज़रुत है, और ना किसी के साथ सोने की ज़रुत है, किसी कभी सिर्फ 23 क्रोमोसॉम्स मिल जाए बस, पैसुझी, ऐसा मत करो, मुझे अपना बच्चा चाह मुझे अपना बच्चा पैसा होता है, तुम्हे, मुझे, या किसी को भी, हलो आप पैसे लेख दो लीडुत को ने की ज़रु झाली टाहीत, अपना बसुणिन हो जाए उपला होग को एक ज़रुत है, तुम्हेटल शाली जाए टो जो का पना बच्चा चाहिए, यह को पना बच्चा रही शाली हुट्स मृटिश्मस के पहले ऑधे मिलग भी 4 दिसेंब और सिक्स पुलिस्टेशन में अपनी वाइफ के लापता होने की कंप्लेंट देने वाला जॉन मैथ्यू का एड्रेस और अभी वो क्या करना है उसकी पूरी डीटेल्स मुझे अभी चाहिए रहा हुआ सब्सक्राइब वर्रम हॉस्पिटल डॉक्टर तुलसी यूएस में जिने बच्चे नहीं होते हैं तूसरों की शुक्वाणों की मदद से नजाने कितने लोगों को मैंने सक्सेस्फुल ट्रीटमेंट दिया है बस यहीं पर मेरा बच्चा मेरा वर्ष बताते खूंबते हैं इसमें कुछ ऐसे सेंटिमेंटल ओडियेट्स भी हैं किसी औरका है बोलने पर मानते हीं नस्वेक लिए जोगों से बिज्टेस तुनहीं चलता है दो मिज्टेस चलता है जहाँ सओ लोग हाते हैं उसे बिज्टेस एस रीवालते हैं मरद étaएज क्रोमोस्टों मआणव के साथ मिलकर रही गर्भ थारन होता है वो मर्दों के तेई शुक्रानों किसके होंगे यह डिसाइड करने वाले हम हैं वी आर था गॉड्स एंड इट्स ऑपरेशन 23 एंड देट्स अ बिजनेस इन सालों में कितनों के साथ ऐसा किया अब तक कभी कोई परेशानी नहीं आई अब तुम्हारी वज़े से तीन क्लाइट्स मर चुके हैं प्रूफ है कि यह साइड़ी बिंद्विंद्विंद्विंद पेशेंट को पिना पताएं 23 नंबर से स्टोरिज से इल्लीगली हमके शुक्राणों फिक्स करते हैं उसके बदले में अपने शुक्राणों को बदरवा कर तुम उन्हें ही ब्लैक्मेल करते हैं इनके जरीये क्लाइन्स के डेटा भी ले लिए हैं हमारी जानकारी के बाहर प तुम जो कर रहे वो वाइट कॉलर क्राइम है तो मैं अब जो करने वाला हूँ रेड कॉलर क्राइम अब स्केंट रिपोटर इक एड़ा है डॉक्तर तुलसी रामकृष्णन सर्मिल लाए मैडम अभी मीटिंग में है अब थोड़ा वेट कर यह सर्थ थैंक्यू कि लीकर टुम अब भी छ वेड़ा हूँ ऊज़ा जो जो अब वेड़ा है वेड़ा है थांगर वेड़ा है आप जो आर्टिफिशल ट्रीटमेंट करते हैं, उसमें एल्लीगली कुछ डॉक्टर्स केस करते हैं, उसका कोड है 23, उसे एमोशनल करके पैसे एंट दी है, ये ब्लाक मिल टीम, मनी, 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 मनी मेक्स टॉल, वो सब तो ठीक है, अभी नया, आपकी भावी, ब्लाक मिलर ने उनका कट्ली किया है न, नहीं, अपनी सोसाइटी पॉइंट करके, कैसे भी करके एक बच्चा पैदा कर दो, ये सोचने वाले साधर और मिडल क्लास फैमिली के मेंटालिटी को, गलत इस्तमाल करके, आप जैसे डॉक्टर्स की वज़े से ही, मेरी भावी, सौरी, मिस्स अभी नयाकी बहुत की वज़े है, सौरी सर, मेडिकल साइंस की उपलबदी को, आप अपने हिसाब से गलत जोड़ कर मत सुनाइए, क्या है मेडिकल साइंस, पैदा होने वाला बच् की जान को खत्रा है, उसका अबॉशन करना मेडिकल साइंस है, लेकिन लव और लस्ट का अंतर जाने बिना गलती करके, उसे सोसाइटी के वज़े से डर कर अबॉशन करना अपलब दिये क्या, इस अ मेडिकल क्राइम, ये भी उसी तरह है, बच्चा चाहिए उसके लिए टे जाता इसलिए, चान लेता है इसलिए नहीं, इल्लीगली जुर्म करने वाले डॉक्टर्स कौन-कौन है उसका पता लगाने के लिए, पेशन को ब्लैक्मिल करने वाली पुरी टीम को पकड़ना है, उसके लिए लीज इन एविडेंस ये है, ये चारो लोग ओफेंस है, एक स तक एक दूसरे के साथ ही है, मेडिकल डेपार्टमेंट में ये चारो इन सभी की मेन वज़े है, पकड़ नहीं सकता, इसलिए भाग रहा है जॉन मैथ्यू, मेरे पीछे माता आना, तू अपनी वाइफ को तो खोई चुका है, तिरे साथ नहीं रह सकी, इसलिए तुने मार सही कह रहा है तू, मैंने ही उसको मार रहा है, हे, कहा है तू? डॉक्टर से मिलने आया, अब मुझे टूड रहा है, लेकिन अस्पताल में अपने कहल फ्रेंड का तो धान रख, वही लड़की, मीना, हे, क्या बक रहा है तू? मुझे पकड़ने के चकर में उसे मत खोदेना तोड़ा तोड़ा मर रही है वो, कहा है वो, कहा है? ट्वेंटी थाओड शिट मीनार मीनार झाल... प्वाँ ठढ़ी कंपे, कंपें, कंपे, कंपें कंपें, कंपें कर दो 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 हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है पितोलियम तॉक्सलीन छोँ औरुंशलीन अटाक्स ट्रेस्टाय लिए उचिपार्लिष एक दा मुखार्ड्स अईवंचोली देत अवालस कम होते होते प्राइज वावट्विए हुआ है हुआ है हुआ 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 है I am just not medically trained Vijay, but also physically प्लाप बॉख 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 पुख थिर आजार अंग उख अबॉख बॉऋ आजारे आजारे मेगां आजारे आजारे ुख अबॉख वह वह ड्याट इंगारे ड़ऊारे ज्कपड़ है घुन प्रसु को जो आए जो हम पाइए खुआ चाहिए जिस दिन वरम अस्पतार में तुम्हारी करारी बावी को देखा था, उसी दिन से डिसाइड कर जा था, उसके पेट में पलने वाली बच्चे का, मैं ही बाप बनूँगा. दोस्तो के लिए सिर्फ पैसा था, लेकिन मेरे लिए इमोशनल अटेच्मेंट था, यस यस अच्छानक अबोर्शन करने का पैसला कर एठी, हो क्यों होती है मेरे बच्चे कुमार देभारी, हाह, हाह, जाए बलड इकिलन, खुड़, खुड़, खुड़! कफ लऒगा है यह लह सुटास झाल झाल